नमस्कार दोस्तों, Helios Coaching Himachal में मैं रजत ठाकुर आपका फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हमारे जो अगला टॉपिक रहेगा बच्चों वीडियो सीरीज़ में, वो रहेगा मौलिक अधिकार। तो ये मौलिक अधिकारों का उल्लेख बच्चों हमारे हमारे संविधान में भाग नंबर तीन में दिया गया है। भाग नंबर तीन में आर्टिकल 12 से 35 में इसका उल्लेख किया गया है, जिनको आज हमने पढ़ना है। तो आज हम 10 एमसीक्यूज़ के माध्यम से इस पूरे टॉपिक को रिवाइज करेंगे। चलिए बच्चों वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बच्चों, मौलिक अधिकारों का सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई थी? तो बच्चों ये क्वेश्चन हिस्ट्री से थोड़ा सा रिलेट करता है। अगर आपने वर्ल्ड हिस्ट्री अच्छे से देखी होगी तो वर्ल्ड हिस्ट्री में बताया गया है कि स्वतंत्र हुआ था अमेरिका 1776 में। फिर धीरे धीरे व्यवस्थाएं चेंज हुई, इन्होंने अपना संविधान बनाया, पर उस संविधान में टेंथ अमेंडमेंट की गई थी 1791 में, मतलब संशोधन किया गया था, दसवां संशोधन किया गया था सत्रह सौ इक्यानवे में। और उसके बाद अमेरिका ने उसमें बिल ऑफ राइट्स का कंसेप्ट डाला था, जिसको आज के टाइम पे हम भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के आधार पर पढ़ते हैं। तो यदि आपको ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि भारत में ने मौलिक अधिकारों का कहाँ से सोर्स लिया है, तो तब भी आप स्रोत क्या बोलेंगे, अमेरिका। और इस तरीके का क्वेश्चन आ जाएगा तब भी आप क्या बोलेंगे, अमेरिका। तो मैंने थोड़ा सा घुमाया था क्वेश्चन को, वैसे आपका क्वेश्चन ये भी ईजी है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन किस से किसके बीच में। तो ये तो मैंने वीडियो के शुरू में बताया, आर्टिकल 12 से 35 के बीच में इसका उल्लेख किया गया है, जिसमें हम देखेंगे आर्टिकल 12 बताता है बच्चों राज्य के बारे में। उसके बाद आर्टिकल 13 बताता है कि कोई भी ऐसा कानून जो संसद के द्वारा पारित कर दिया जाए, यदि वो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करेगा तो सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय उसको जीरो कर सकता है या उसकी क्वांटिटी को कम कर सकता है, उसको शून्य कर सकता है। ठीक है, इसी में आप तेरह एक पढ़ेंगे जो बोलता है कि मौलिक अधिकारों की शुरुआत पर जब मतलब हमारा संविधान बना था 1950 में, यदि उस टाइम पे अगर कोई ऐसा कानून था जो मौलिक अधिकारों का हनन कर रहा था तो तेरह एक के माध्यम से वो खुद ही शून्य हो जाएगा। और तेरह दो यहाँ पर यह बोलता है कि यदि संसद ऐसी कोई विधि बना दे, कोई ऐसा कानून बना दे जो उसके मौलिक अधिकारों का, जो हमारे मौलिक अधिकारों का हनन कर रहा है, तो उसको भी हम शून्य कर सकते हैं। संसद को, सुप्रीम कोर्ट को ये, न्यायपालिका को ये अधिकार दिए गए हैं। नेक्स्ट चलते हैं, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? अभी हम बात कर रहे थे तो वो रहेगा आपका न्यायपालिका। इसमें हम देखते हैं आर्टिकल तेरह में भी ये चीज़ बताई गई है। सेम वैसे हम अपने संरक्षक के तौर पर हम किसके पास जाते हैं सर, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास। तो सुप्रीम कोर्ट हमारे लिए आर्टिकल बत्तीस के माध्यम से रिट्स का प्रयोग करता है और हाई कोर्ट हमारे लिए आर्टिकल 226 के तहत रिट्स का प्रयोग करता है। पांच प्रकार की रिट होती है, जैसे हिंदी में बोला जाए तो उसको बोला जाता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, अगले को बोला जाता है परमादेश, तीसरी को बोला जाता है अधिकार परीक्षा, चौथी को बोला जाता है प्रतिषेध और पांचवी को बोला जाता है उत्प्रेक्षण। आर्टिकल बत्तीस में हम इस चीज़ को समझ सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में निम्न व्यक्तियों में से, ये गलत हो गया यहाँ पे, निम्न कथनों में से विचार करें कौन-कौन से होंगे। फर्स्ट पॉइंट अगर हम बात करें, यह राज्य कृति के विरुद्ध एक गारंटी है। दूसरे की बात करें, संविधान के भाग तीन में सूचित किया गया है। तीसरे की बात करें, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को सुनिश्चित करता है। चौथी की बात करें, यूएसए में अधिकारों के बिलों की भांति नहीं है। तो फोर्थ पॉइंट कैंसिल हो गया। अगर इसकी बात करें तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व में हम देखते हैं, प्रस्तावना में देखते हैं, सर ये भी कैंसिल हो गया। संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों का उल्लेख है, ये सही है। और ये राज्य के कृति के विरुद्ध एक गारंटी प्रदान करते हैं, ये भी सही है। तो it means यहाँ पे आंसर हो जाएगा एक और दो सही, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा बच्चों ए सही। अगले चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। समानता का अधिकार भारतीय संविधान के किन पाँच अनुच्छेदों में दिया गया है? हम बोल सकते हैं यहाँ पर 14 से 18। देखो बच्चों, इसको मैं एक ही बार में आपको सारा डिफाइन कर देता हूँ। अगर हम 12 की बात करें, 12 किसके बारे में बोलता है बच्चों? राज्य के बारे में। राज्य क्या है सर? यहाँ पे देश को बताया गया है कि 12 के अंतर्गत क्या-क्या आएगा। जैसे हम बात कर सकते हैं देश की, देश के अंतर्गत भारत सरकार, संसद, फिर राज्य सरकारें, विधानमंडल, फिर हमारी स्थान, आप ऐसा बोल सकते हैं प्राधिकरण, प्राधिकरण जितने भी हैं, ट्रिब्यूनल जितने भी हैं वो सारे आ जाएंगे। उसके बाद स्थानीय स्वशासन के लिए पंचायत, नगर पालिका है वो सारे आ जाएंगे। अन्य प्राधिकारी जितने भी हैं जैसे L I C, O N G C, ये सारे आर्टिकल 12 के तहत आते हैं। वैसे अगर आप आर्टिकल नंबर 36 को पढ़ेंगे डी पी एस पी के अंतर्गत तो उसमें भी राज्य की परिभाषा सेम वही दी गई है। उसके बाद आर्टिकल 13 को अभी मैंने आपको बताया था कि कोई भी ऐसा कानून जो मौलिक अधिकारों का हनन कर रहा है तो उसको सुप्रीम कोर्ट जीरो कर सकता है। उसके बाद बच्चों जो मौलिक अधिकारों की संख्या है मूल संविधान में वो थी 7, पर वर्तमान में वो संख्या कितनी हो चुकी है? 6। अगर मूल संविधानों की मूल मूल संविधान की बात करें तो 1950 में जब आए थे तो 7 मौलिक अधिकार आए थे, जिनमें एक था समानता का अधिकार, एक था स्वतंत्रता का अधिकार, एक था आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार, एक था आपका यहाँ पर आप बोल सकते हैं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, उसके बाद आपका आएगा अल्पसंख्यक और शैक्षणिक अधिकार, फिर था आपका संपत्ति का अधिकार और उसके बाद था संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो बच्चों ये जो हमारा समानता का अधिकार था, ये हमारा जो समानता का अधिकार था ये बताया गया था आर्टिकल 14 टू 18 के बीच में। स्वतंत्रता की बात करें तो ये बताया गया था 19 से 22 के बीच में। शोषण के विरुद्ध अधिकारों की बात करें तो ये बताया गया है आपका आर्टिकल 23 और 24 के बीच में। धार्मिक स्वतंत्रता की अगर हम बात कर ले बच्चों तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 25 से 28 के बीच में। अल्पसंख्यक और शैक्षणिक अधिकारों की बात कर ले तो ये आता था 29 से 30 के बीच में। 31 आर्टिकल जो था वो था संपत्ति के बारे में और आर्टिकल 32 की बात करें वो बताता था संवैधानिक उपचारों के बारे में। तो आगे 33, 34, 35 जो बचे हैं वो सिंपल से आर्टिकल्स हैं। 33 बताता है आपको यहाँ पर आपके सेना जो है उनके जितने भी मौलिक अधिकार हैं वो ऑन ड्यूटी प्रतिबंधित रहते हैं। चौंतीस की बात कर ले तो मार्शल लॉ के बारे में बताता है कि मार्शल लॉ की विधि क्या है, संसद उस टाइम पे मौलिक अधिकारों को प्रतिबंधित कर सकती है। और आर्टिकल 35 भी इंपॉर्टेंट है जो बताता है कि मौलिक अधिकारों के आधार पर संसद को अधिकार दिए गए हैं कि वो कभी भी मौलिक अधिकारों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, उनको मजबूत करने के लिए कोई भी कानून उस अनुच्छेद के तहत जोड़ सकती है। जैसे आर्टिकल 17 है, आर्टिकल 19 है, उनके आधार पर कभी भी संसद को ऐसा लगेगा तो वो कानून कर सक, बना सकती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, 14 से 18। तो ये जितना भी हमने देखा ये तो देखा मूल संविधान में, पर वर्तमान में 6 कैसे हो गए बच्चों? तो वो जो 6 था आर्टिकल 31 को अब काट दिया गया है। आर्टिकल 31 जो है वो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 के माध्यम से संपत्ति का अधिकार जो था उसको काट कर अब क्या कर दिया गया बच्चों, कानूनी अधिकार। अब वो क्या बन चुका है, कानूनी अधिकार, और आर्टिकल नंबर 300 ए में उसको उल्लेखित किया गया है। तो ये चीज़ें आपको जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से वन डे के लिए जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से है बहुत ईजी है, और यही चीज़ें आपको माइंड में रखनी है मौलिक अधिकारों से। आगे चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में किस रूप से अस्पृश्यता निषेध के लिए प्रावधान किया गया है? तो ये छुआछूत की बात है, आर्टिकल 17 में बताया गया है, और इसके लिए संसद ने बहुत से टाइम के मतलब टाइम के साथ साथ बहुत से ऐसे कानून भी बनाए। सिंपल सा आर्टिकल है सर, ये किसके अंतर्गत आएगा, समानता के अंतर्गत आएगा। समानता में सर अभी आपने बोला था 14 टू 18 है, और क्वेश्चन में ही बोला गया था कि 5 अधिकार दिए गए समानता के। तो 14 बोलता है विधि के समक्ष समता, कानून के आगे सभी बराबर हैं। 15 बोलता है जन्म स्थान, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, इन 5 के आधार पर हम कभी भी किसी व्यक्ति से भेदभाव नहीं कर सकते। 16 बोलता है लोक नियोजन में समता, गवर्नमेंट जॉब्स में सभी को फेवर किया गया है। 17 बोलता है आपका यहाँ पर हम बोल सकते हैं अस्पृश्यता का अंत, छुआछूत का अंत, और 18 बोलता है उपाधियों का अंत। तो इस प्रकार के जो आपकी 5 समताएं हैं, 5 समानताएं जो आपको 5 इक्वल राइट्स दिए गए हैं वो आर्टिकल 14 से 18 में, और उसी को जूम करके आर्टिकल 17 भी आ जाता है। तो ये चीज़ भी आपकी कंप्लीट होगी। नेक्स्ट चलते हैं सेवंथ क्वेश्चन की तरफ। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख करता है? तो प्रेस की स्वतंत्रता बच्चों, जब हम आर्टिकल 19 पढ़ते हैं तो आर्टिकल 19 बोलता है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो बच्चों वाक क्या होता है? बोलना। अभिव्यक्त क्या होता है? रिप्रेजेंट करना। तो आपको बोलने का भी अधिकार है, आपको रिप्रेजेंट करने का भी अधिकार है, और प्रेस का काम क्या होता है? बोलना और अभिव्यक्त करना। तो इसी के अंतर्गत आर्टिकल उन्नीस एक ए के, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, आर्टिकल उन्नीस एक ए के तहत ये चीज़ें जोड़ी गई हैं, प्रेस की स्वतंत्रता को यहाँ पर दिया गया है। तो आप बोल सकते हैं कि प्रेस की स्वतंत्रता आर्टिकल 19 में संबंधित है। आर्टिकल नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत के संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान अथवा अन्य संकट में सेवा में लगा जाने का प्रतिषेध किया गया है? बच्चों जब हम पढ़ते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार, तो शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल 23 और 24 में उल्लेखित है। इसी में अगर हम आर्टिकल 24 की बात कर लें तो आर्टिकल 24 बताता है कि 14 वर्ष से कम बच्चे को किसी भी खान और कारखाना में हम जॉब नहीं दे सकते हैं। यदि देंगे तो हमारे खिलाफ संसद ने कानून बना दिए हैं कि हमारे खिलाफ एक्शन होगा। तो 14 वर्ष से कम जो है वो इसका आंसर रहेगा। इजी है, याद रख लेना। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। निम्नलिखित में से मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान की हृदय या संविधान की आत्मा बोला था? तो जब हम संवैधानिक उपचारों के अधिकार को पढ़ते हैं तो वहाँ पे बी आर अंबेडकर जी ने इसको बोला था। वैसे ही न्यायमूर्ति हिदायतुल्लाह है, उन्होंने प्रस्तावना को क्या बोला है बच्चों, प्रियम्बल को क्या बोला है, संविधान की आत्मा। तो आप कंफ्यूज ना हो जाना, संविधान की आत्मा दो व्यक्तियों, दो चीज़ों को बोला गया, एक प्रियम्बल को और एक आर्टिकल नंबर बत्तीस को। संविधान की आत्मा किसको बोला गया, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। तो ये आर्टिकल बत्तीस में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा व्यक्तियों के लिए एक रिट दायर की जाती है, पांच प्रकार की रिट दायर की जाती है जो हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस की थी। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन मौलिक अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता? तो इसमें बताना है कि कौन सा वर्तमान में मौलिक अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता। अगर हम इसकी बात करें, स्वतंत्रता का अधिकार सर हमने बात की थी 19 से 22, समानता का अधिकार सर 14 से 18, संपत्ति का अधिकार आर्टिकल 21 31 में था जो अब 1978 के माध्यम से काट दिया गया। यहाँ पे था नहीं बोला, यहाँ पे बोला था है, तो क्वेश्चन यहीं से चेंज हो जाता है, ये आ जाएगा इसका आंसर। मतलब कौन सा नहीं आता है तो इसको आर्टिकल 300 ए में डाल दिया गया है। It means कि ये मौलिक अधिकार अब हमारा नहीं है, संपत्ति का अधिकार हमारा मौलिक अधिकार नहीं है। तो इस तरीके से बच्चों आपके 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। मेरी आपसे गुजारिश है, यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो इसको शेयर कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक भी करना है। हेलियोस का जो हमारा चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम से भी आप जुड़ सकते हैं और ऑनलाइन कोचिंग के लिए अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे बच्चों। जय हिंद, जय भारत।